Hello everyone, welcome to online engineering. IIT Kharagpur ने GATE 2022 का Official Brouchure Publish कर दिया है, जिसको आप टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। इस ब्राउशर में जो भी कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया है, मैं थोड़ा सा आपको शॉर्ट में समराइज देता हूँ। जैसे कि सबसे पहली बात, यहाँ पर तीन घंटे का पेपर जो कि हर साल होता है वो इस साल भी होने वाला है। टोटल 29 पेपर्स में यहाँ पर GATE कंडक्ट होने वाला है। इसके पिछले साल 27 पेपर्स थे। GATE एप्टीट्यूड और टेक्निकल जो सिलेबस के क्वेश्चंस आते थे वो वैसे के वैसे ही है जैसे कि पिछले सेशन में थे, मतलब एमएसक्यू, एमसीक्यू और एनएटी तीनों ही तरह के क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। टोटल 65 नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे और यहाँ पर 15 प्लस 85 का सेम डिस्ट्रीब्यूशन जो इसके पहले पिछले साल 2021 में फॉलो हुआ था वही इस साल भी रहने वाला है। अगर इसके अलावा बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं what will be the marks distribution for all other papers. वहीं के अलावा और अगर आप डेट्स के बारे में जानना चाहें तो यहाँ पर डेट्स के बारे में भी आप देख सकते हैं कि जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो थर्टीएथ ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर तक लास्ट डेट होगी एप्लीकेशन फिल करने की। वहीं इसके अलावा extended period first of October तक रखा गया है और एडमिट कार्ड तीन जनवरी से, जबकि पाँच, छः, बारह, तेरह फरवरी को आपका पेपर होने वाला है। वहीं इसी के अलावा हर साल की तरह मार्च में आपका जो रिजल्ट है वो अनाउंस होगा। और एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर जो नोट करने वाली वो ये है कि जो GATE पेपर का आपका स्कोर कार्ड होगा वो तीन साल के लिए एप्लीकेबल होगा और साथ ही साथ थर्ड ईयर या उससे हायर ईयर्स में जो भी यहाँ पर अपीयर कर रहे हैं वो GATE में भी अपीयर कर सकते हैं। That means कि जो थर्ड ईयर में प्रेजेंट स्टूडेंट्स है वो भी GATE के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि 2021 में भी लागू किया गया था। वहीं इसी के अलावा अगर देखते हैं तो this is your eligibility criteria for the different degree और programme on the basis of different papers. वहीं इसी के अलावा अगर और बात करते हैं तो ये दिख रहे हैं यहाँ पर सारे लिस्ट ऑफ पेपर्स, जिसमें अगर आप देखें तो naval architecture and marine engineering और जियोमेटिक्स इंजीनियरिंग, ये दो नए पेपर इस साल इंट्रोड्यूस हुए हैं। और कोई भी स्टूडेंट एक या अप टू टू पेपर्स के लिए एक साथ अप्लाई कर सकता है, जिसके लिए अलग-अलग एप्लीकेशन फॉर्म्स आपको फिल करने की आवश्यकता नहीं है। तो एक ही एप्लीकेशन से आप दो पेपर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, बस उसके लिए आपको एक प्राइमरी पेपर के बेसिस पे ही दूसरे पेपर को सिलेक्ट करना होगा। इसी के अलावा अगर फीस की बात करते हैं तो यहाँ पर जो जनरल कैंडिडेट्स की फीस है दैट इज़ 1500, जबकि अगर आप ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर वाली डेट को क्रॉस कर जाते हो तो आपको 2000 की फ़ीस यहाँ पर भरनी पड़ती है। तो बेहतर होगा कि आप ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर के पहले ही अपना जो भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है वो यहाँ पर फिल कर दें। और इसी के अलावा अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर हर एक पेपर का जो ऑफिशियल सिलेबस है वो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन ब्राउज़र में ही आपको मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देखने को रहा होगा आपको सिविल इंजीनियरिंग का जो सिलेबस है वो ऑलमोस्ट जो 2021 में था वही है, बट इसका जो डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन है वो मैं एक अलग सेशन में आपको देने वाला हूँ। बट इसके अलावा कोई और पेपर के लिए आप अपीयर करने वाले हो तो उसका सिलेबस आपको इंफॉर्मेशन ब्राउज़र में मिल जाएगा, जिसका डाउनलोड करने का डिस्क्रिप्शन लिंक मैं इसी वीडियो में दे रहा हूं। इसी के अलावा एक बात और नोट करने वाली ये है कि इस पर्टिकुलर ब्राउज़र में जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है हो सकता है कि वो चेंज हो, लेकिन ऐसा जनरली देखा नहीं गया है कि गेट का इंफॉर्मेशन ब्राउज़र में कुछ भी इंफॉर्मेशन बाद में चेंज होती है। तो यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन ब्राउज़र आ चुका है, आप डाउनलोड कर सकते हैं, अपने सिलेबस को चेक कर सकते हैं, अपने पैटर्न को चेक कर सकते हैं और अपनी तैयारी को उसी के अकॉर्डिंगली यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ये एक अलार्मिंग स्टेज है आप लोगों के लिए, उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि GATE की तैयारी करना तो चाहते हैं लेकिन आज भी उतने प्रॉपर वे में अपनी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। उनके लिए मेरा सिर्फ यही सजेशन होगा कि ये एक अलार्म है आप लोगों के लिए, और अगर आपने अभी तक अपनी तैयारी शुरू नहीं की है तो मौका है कि आप अपनी तैयारी फुल स्पीड में एक्सेलरेट करते हुए टॉप गियर में स्टार्ट करें और एट द एंड फरवरी में अपनी एग्ज़ाम प्रॉपर वे में देते हुए टॉप रैंक को टारगेट करें। चलिए इन्हीं बातों के साथ मैं इस सेशन को एंड करता हूं। मिलते हैं अगले सेशन में कुछ और डिटेल इंफॉर्मेशन अबाउट GATE 2022 के साथ।